YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
कुल्लू की बात करेंगे। कुल्लू की पर्यटन नगरी मनाली से रोहतांग जा रही इलेक्ट्रिक बस में टिकट की कालाबाजारी के मामले में परिवहन मंत्री ने कड़ा रुख अख्तियार कर लिया है। परिवहन मंत्री ने कुल्लू में कहा कि अगर कोई व्यक्ति इस तरीके से टिकट की कालाबाजारी करता हुआ पाया जाता है तो उस पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इसके साथ ही उन्होंने स्थानीय लोगों और पर्यटकों से इसमें पुलिस का सहयोग करने की अपील की है। परिवहन मंत्री ने कहा कि अगर कोई दलाल उनसे टिकट के नाम पर ज्यादा पैसे मांगता है तो वो उसकी शिकायत पुलिस को करें, जिसके बाद दलाल के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। तो दलालों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। अगर कोई भी इस तरीके के मामले में संलिप्त पाया जाता है तो लोगों और पर्यटकों से अपील की गई है कि उनकी शिकायत पुलिस थाने में करें ताकि उन पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए।
अप्रूवल नहीं ली तो ये यूपीएससी को लेटर क्यों नहीं
और टिकट में दलाली का ये मामला है जो कुल्लू में देखने को मिल रहा है।
डिपार्टमेंट
पर्यटक स्थल है मनाली, जहां पर इस तरीके के मामले देखने को मिल रहा है और परिवहन मंत्री ने कड़ा रुख अख्तियार कर लिया है। दलालों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। और साथ ही आपको बता दें कि लोगों और पर्यटकों से अपील की गई है कि अगर कोई इस तरीके के मामलों में संलिप्त पाया जाता है तो उसकी शिकायत पुलिस को करे ताकि पुलिस उस पर सख्त कार्रवाई कर सके।
वो सैलरी तो इनसे तिगुना तो होते नए नए आईआईटी से लड़के निकलते हैं, इतनी पंद्रह बीस लाख साल की तो उनको सैलरी
तो इस पूरे मामले को लेकर परिवहन मंत्री ने कड़ा रुख अख्तियार कर लिया है और दलालों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। लोगों और पर्यटकों से अपील की गई है कि उनकी शिकायत पुलिस थाने में दर्ज कराएं।
होती है आजकल प्राइवेट सेक्टर
साथ ही आपको बता दें कि इस तरीके के मामले कई बार सामने आ चुके हैं और पर्यटक स्थल होने के कारण इस तरीके के मामले ज्यादा यहां पर देखने को मिलते हैं। मनाली की हम बात कर रहे हैं जो एक काफी प्रसिद्ध पर्यटक स्थल है, जहां पर इस तरीके के मामले टिकट में दलाली के मामले सामने आ रहे थे, जिसके बाद अब दलालों पर कार्रवाई करने की बात कही जा रही है।
अप्लाई कर देगा, वो सिलेक्ट हो जाएगा।
अब इलेक्ट्रिक बसेज में कौन धांधली कर रहा, कोई लिखित में शिकायत करे। और मुझे लगता है कि जो कही बातें हैं, तथ्यपूर्ण कोई बात है कि फलां व्यक्ति ने ये किया और ये लिया, तो तब तो बात है, लेकिन अंदाज़ा करके करना और निश्चित रूप से अगर कोई लगता है कोई इस प्रकार का कोई प्रूफ के साथ आए तो उस पर कार्रवाई करनी चाहिए और ऐसे लोगों को दंडित करना चाहिए।